बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का दाश्चों को इस कारिक्रम में हम आपका स्वागत करते हैं और आज हम बात करेंगे नौकरियों की जियां हलाकि सभी पार्टियां जो सभी दल हैं जब भी चुनाओ की बात आती है चुनाओ के पचार के लिए निकलते हैं तो उनका एक ही नारा होता है कि सभी को रोजगार मिलेगा और सरकारी रोजगार मिलेगा हर युवा का ये सपना होता है कि उसे एक सरकारी जो नौकरी है वो मिल जाया और उसके लिए वो जीतोड मेहनत भी करता है और जब भी कहीं पर भरतिया निकलती है कहीं भी थोड़ी भी पोश्ट अगर निकलती है तो लाखों लोग जो हैं उस दौड में होते हैं उस पोश्ट को पाने के लिए उस नौकरी को पाने के लिए लाखों लोग दोड़ जाते हैं फिर वो रेलवे के ट्रैक्मेन का भी अगर पद हो तो उसमें भी पीएच्डी जो चातर हैं जो पीएच्डी विद्यारती हैं वो भी उसमें बहरती होते हैं ये बड़ी दिक्कत की बात इसलिए है क्योंकि भारत में जिस हिसाब से दरजगारी बढ़ रही है और लगातार बढ़ रही है नौकरिया खत्म हो रही है तो ऐसे में एक एलान होता है कि राश्ट्री नेशनल रिकूर्टमेंट एजेंसी यानि कि राश्ट्री भरती एजेंस है वो बेच दिये गए जिसका प्राइविटेशन यानि के निजी करन हो गया है और ये कह रही है एजनसी कि ये सरकारी जो केंदर सरकार की जो जो भी विभाग है जो संस्थान है वहाँ पर ये नौकरी तलाशेगी और उसको नौकरियां देगी उसमें कुछ चीजें भी बना करें फिर से एक बर नई परिचा दीजे फिर इंतजार करें त्रफ कुछ होगा तो अभी उसमें क्या होगा इस पर तो हम बात करेंगे लेकिन चूंकि बात जब नौकरियों की आते तो स्वागी की जिग्यासा बढ़ जाती हमाह साथ प्रोफिसर सुनील कुमार हैं जो की दोनों का बहुत बहुत इस करिकर में स्वागत करते हैं और सबसे पहले मैं सुनिल जी आप से जानना चाहिए कि ये जो इस्थिती बनी है कि कुछ हो रहा है ऐसा लग रहा है कि हाँ नौकरियां मिलेंगी जो बहुत बड़ा एक वादा था कई करोन नौकरियों का तो शायद नौकरियां मिलेंगे मगर ये किसकी कहां पर इसकी भरती होगी क्योंकि विभाग तो कुछ रहे नहीं बचे नहीं बड़ी दिल्चेस फेस्थिती है जब मुझे ये सुचना मिली जब ये ख़वराई की इस तरह की एजनसी बन रही है तो मेरे दिमाग में एक रूपक आ रहा था कि जैसे किसी शहर में जो भूखे लोग हैं जिनको खाने के जरुवत है उसके लिए सरकार की तरफ से 10-12 ऐस जगा निरधारित है कि यहां आपको खाने दिये जाएंगे और हर जगा यसे भूखे लोग की भीड है कहीं कहा जा रहा है कि राशन नहीं है अभी आ रहा है किसी जगा जगा जा रहा है कि वो खाना नहीं तयार हुआ है कहीं कहा जा रहा है कि रसोया भी नहीं आया है तो ब यह है कि जिन कारणों से बाकी जगा खाने नहीं दिये जाते थे, वो कारण अभी भी बने हुए. दूसरी जो चीज है, यह तो वही हुआ कि आप यह मतलब खाने वालों की कतार लगा दें, जो भूखे लोग हैं, और आप जो है किसी प्राइबेट वालों को बेच दें और ख सरकार हैं, मतलब यह हम लोग अपनी बात नहीं कह रहे हैं, सरकार कहीं बात कह रहे हैं, कि दो आजार चौदा में यह बहुत जोर सोर से नारा लगा था कि प्रतिवर्स दो करोड लोगों को नोकरिया मिलेंगी, हलाकि सरकार ने लगता है कि वो जो लोग भी भाजपाय के ल जैसी बात कह दी, चुकि वो वादा तो निभा रहा हैं, लेकि नोकरी देने की नहीं, नोकरी लेने की, अभी आप इस लोग डाउन में देखिये, सब को पता है कि कितना बुरा हाल हुआ है, और बहुत सारे करोडो लोग की नोकरी गई है, चाहे वो मीडिया के शेत्र में ह या शिक्षा शेत्र में जो लोग जो स्थाई थे, गेस्ट लेवल पे थे, हायर एजुकेशन में भी हम देख रहे हैं कि अभी जो गेस्ट टीचर थे, उनकी बहाली नहीं हो रही है, कई जगे टीचर ने आत्मात्याई की, कुछ जगे टीचर के मैं इसलिए बात कर रहा जो कि समाज का एक बुधिजीवी तपका है, महतपूर तपका है, जो बच्चों को तयार करता है, जो नई पीडी को तयार करता है, वो सबजी बेचता नजर आया, और छोटे-छोटे काम करता हुआ ये नजर आया, तो एक तरफ जो ये घोशना हो रही है, कि एक रास्टिय भरती एजनसी बनेगी और दूसरी तरफ तमाम सारे जो जो सरकारी संस्थान हैं उन्हें बहुत धडलले से ऐसे बेच रहे हैं जैसे लगता है कि इन्हें के पूरवज ही उसको यहां रखके गए थे कि बेटा तुम आना और एके करके बेचे देना बेचने के लिए रखे कितने लोगों ने मेहनत की कितने कामगार लगे होंगे कितने सारे लोग की पसीने और कितने लोग की संलगनता इसके साथ होगी तो किसी चीज को तयार करना बशीर बद्र का शेर है कि वो लोग तूट जाते हैं घर बनाने में तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में तो लोगों ने इतनी मेहनत के साथ एक संस्थान खड़ा किया और उसको कितनी आसानी से बेच रहे हैं लोग ठीक वैसे ही जिसे बाप दादों की संपती को जो शराबी बच्चे हो वो बेचते हैं तो मैं किसी को शराबी तो नहीं कह रहा हूँ मुझे नहीं पता लोग साही हो रहा है तो फिलहाल मैं यहीं कहूंगा कि यह जो राश्टिय भरती एजनसी है यह शिवाय हाथी के दाद के और कुछ नहीं करने जा रही है चुकि इनके पास इन्पूट ही नहीं है इनके पास अंदर मेटेरियल ही नहीं है राशन ही नहीं है किचन ही नहीं है पत्थर उबालती रही एक मा तमाम रात बच्चे फरेव खाकर सो गए तो मतलब ये इस्तिती बनी हुई है ललिजी बहुत बड़ा समाज है वबीसी का और अगर देखा जाये तो नौकरियों की जब भरती की बात होती है तो 90% यही वो लोग होते हैं जो छोटी-छोटी नौ नौकरियों तक तो पहुची नहीं पाते है क्योंकि वहाँ तो बहुत सारी छनिया लगी हुई है तो यह जो छोटी नौकरियां जहां मिलती थी चाहे वो रेलवे हो चाहे वो तमाम वो छोट-छोटे संस्थान है वो तो अब है नहीं अब ये राष्ट्रिये जो रिकूर् तो मैं आपके इस कारिकरम के लिए आपको बहुत-बहुत बढ़ाई और शुपकामना हैं देता हूं कि आप निरंतर ये कैसी स्कृति में ऐसे समय में जबकि पूरी तरह से समाज के ऊपर देश के ऊपर नौकरियों के ऊपर प्रतिनिरत के ऊपर लोकतंत्र के ऊपर दूसरा जहां तक नौकरियों का मामला है तो जैसे अभी कुछी समय पहले की बात है कि इन्होंने सयुक्त सेकेटरी लेवल पे इन्होंने लेटरल इंटरी भरतियां सुरू कर दी कि जिन्होंने कोई I.E.S. का एक्जाम नहीं दिया कुछ नहीं दिया और उन लोगों को डा समाज से हम लोग जिनके निया के लिए हक अदिकार के लिए हम लोग लड़ते हैं उनका कहीं कोई प्रतनेश तो वहां पर था नहीं और दूसरा एक तो यह है कि नियम कानून को दरकिनार करके बरतियां चाल हुए है दूसरी तरफ जैसे अभी हमारे साथी सुनिल जी बता के बाद एक समाज के अंदर जो क्रोध और जो गुसा और जो असंतुष्टी पैदा हुई है कहीं न कहीं उस असंतुष्टी को एक मैनेज करने का काम है कि देखो हम नोकरी देने के लिए एक अलग से एजनसी बना रहे हैं तो वो हम लोगों को कुल मिला किस देश के जो आर जो आरक्षे समाज को जो शुरू हुआ था वो अंग्रेजी साथनकाल में 1835 से शुरू हुआ था तो अंग्रेजों ने चाहे नोकरी देने का काम हो चाहे सिक्षा देने का काम हो चाहे संपत्ती रखने का दिकार हो चाहे देवदासी परतापर प्रतीबंद हो चाहे शुद नाराज होते जा रहे थे परदिकारों को डिजाल्व करने का काम इस देश में बड़ी तेजी से चल रहा है। तो ये सिर्फ हाथी के दात दिखाने के हैं, कुछ जमीन पे कुछ होने वाला नहीं है, सिवाए बरबदी, बरवादी के. सिवाए बरवादी के कुछ होने वाला नहीं है, लेकिन एक तरफ यहाँ पर इस बात का वो लेक करना भी ज़रूरी है, कि बहुत सारी भरतियां जो अभी हाल ही में हुई, निकली थी, कुछ समय पहले, कुछ इलेक्शन से पहले, और कुछ इस दवरान, कुरोना से पहले, वो सारी जो भरतियों की जो विग्यापन थे, वो निकले, लोगों ने फॉर्म बरा, बहुत सारे पैसे भी लोगों ने भेजे, उसके बाद कुछ लोगों की परिक्शाएं हुई, कई लोग दो तीन सालों से उन परिक्शाओं की रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, कुछ कुछ भी है, और साथ में ये नाटक बाजी, तो ये मुझे बताएं, कि ये नाटक बाजी जो है, ये अखिर कब तक हमारे लोगों के समझ में नहीं आएगी, या लोग अभी भी मोर नाचा और तमाम स्राइट टाइप की चीज़ें देखते रहेंगे, मतलब मज़ा आ रहा तो उत्रप्रदेश को देख लें, तो उत्रप्रदेश में जितनी बड़ी-बड़ी बाते कीजा हैं, लेकिन सचाही हैं कि वहाँ कोई एक तो नोकरिया नहीं आती है, परिछा होती है, तो ये ये यूपी के साथ खास दर से बात है, कि कोई भी वहाँ, रिजल्ट अभी ज इसे कोशन आउट होना ही बहुत सामाने बात है, चाहिए बिहार की परिक्षा हो, या या यूपी की, या अब तो बड़े-बड़े बड़ी-बड़ी परिक्षाओं के प्रशनपत्र आउट हुए हैं पिछले, इसी सरकार में खास्तर से, तो ये पूरा-पूरा मजाग बन नौकरी सिरीज ती, उसमें इस तरह कितनी घटनाय आई, कितने तरखे, और दिल्चस्ट फेवी है कि जो नौजवान है, जो ये चाहते हैं कि मुझे नौकरी मिल जाए, मुझे नियुक्ति पत्र मिल जाए, लेकिन रोजगार के सवाल पे, बेरोजगारी के सवाल पे, वो नौजवान कुछ बोलना नहीं चाहते हैं, यानि को तुसरे के रोजगार से कुछ लेना देना नहीं, तो ये पिछले 8-10 ताल में इस तरह का मानस तयार हुआ, इस तरह की mentality बनी है नौजवानों की, कि किसी गलत के खिलाफ न बोलो, अपना बस भला सोचो कि हमें रास्ता मिल लेकिन जो सड़क पी इतनी जाम लगी हुई है, ये जाम जीतना लगा हुआ, इन किन कारणों से लगा, उसको दूर करें, क्योंकि दूसरे यात्रियों को दिक्कत नहीं, मुझे रास्ता चाहिए, मैं आगे निकल जाओ, बाकि जो जाम है, वैसे ही पुड़ार है, तो ये ये राम मंदिर की जो बात है, जो दिया जलाने की बात ही, बहुत सारे मयानक संख्या में जो शुद्र बर की ओवी सी लोग है और दलित लोग है, जो गुलाम लोग है, कुछ आदिवासी लोग भी, इन लोग ने भी दिये जलाए, तो मुझे तो लग रहा है, ये अपने घ लेकिन बहुजान समाज के लिए उसके क्या ज़़ुआ है पढ़ाई लिखाई सब कुछ है तो सरकार जो है यह नौकरी देने की बाद ठीक वैसी ही है जैसे कि थाली बजाने से कोरोना चला जाएगा और दिया जलाने परिछाओं को तर्च जलाने से मुंबती जलाने से कोरोना चला जाएगा इन लोगों ने कोरोना की इलाज बता दिया कि पापड खाओ और दिया जलाओ और टाली बजाओ और जो है वो गोमुत्र पीयो और गोबर लगा लो वैसे ही नौकरी है कि अच्छा तुमको नौकरी च है वो सारी परिछाओं को करा डिए जो परिश्या का स्तर है वो बदल चुका यानि कि अब तोड़नी अभेट वह घ्तरणाज चीजह है कि आप एक प्रोफेसर को भरने जा रहा है इक टीचर को भरने जा रहा है आप अब जले परने जा एक अप ज्जान करके कहा से टीचर इसे हम पढ़ी कर सकते हैं। तो यह समझता हूं कि यह सब को जानबुच के लोग परते हैं। कि यह खुदी चाहते हैं लोग कि कोई बैग्यानिक चेतना, तार्खिक चेतना, कोई बधिक्ता का प्रसार, प्रचार, सिख्षा के माध्यम से, खासकर हायर इजुकेशन के माध्यम से, नौ जो आने में नौ होने पाए, यानि बधिक्ता नहीं होगी, तार्खिक्ता नहीं हो निसना बूत करने जो उसका उसकी मंशा है उसमें सफल हो जाएगी यह तो खतरनाक बात है यह वाकई वाकई और देखा जाए कि ललिग जी तो आप तो समाज में जाते हैं और देख रहे हैं कि बहुत बड़ा समाज है OBC का और OBC के ही बच्चे होते हैं जो कामड लेकर जाते हैं OBC के ही बच्चे होते हैं जो बड़ी संख्या में टॉर जलाते हैं OBC के ही बच्चे होते हैं जो बहुत बड़ी संख्या में जो जो है कि राम बंदिर के ट्वीट करते हैं या लिखते हैं वाटसप पे तमाम सारी चीज़े यह सब ठीक है अपनी जगा पे यह सब कुछ करते रहें उससे किसी को गुरेज भी नहीं है लेकिन नौकरियों के लिए आवाजे बच्चों की ओर से उठती नहीं है तो क्या आपको लगता है कि OBSI समाज को नौकरियों के जरुरत नहीं है नहीं ऐसा नहीं है मेसराम साब नौकरियों की जरुरत तो है पर अभी तक जो मैंने देखा है मैं पिछले 5 साल से बैसे तो मिसन में 22 साल से काम कर रहा हूँ पर अभी पिछले 5 साल से संगठन बना के जो काम किया और मैंने जो देखा है मैंने एक चीज यह देखी है कि बिसेश रूप से हाला कि काम तो मैं पूरे बहुजन समाज के लिए करता हूँ पर बिसेश रूप से मैंने OBC समाज पर जादा फोकस किया क्योंकि जादा जागरूत करने की जरूरत OBC को थी एसा मैंने मैसूस किया इसलिए OBC पर जादा फोकस किया OBC के नाम का संगठन बनाया और मैंने ये देखा कि OBC के लोगों के बीच में दिक्कत ये है कि उसके कानों में जो बात अभी तक जितनी भी संगट हैं जितनी भी संस्ता हैं और जितनी ब्यक्ति उस तक चाहे मीडिया के माद्यम से हो चाहे फिजिकल माद्यम से हो चाहे किसी संगोष्टी के माद्यम से हो किसी कानों में जो आवाज जाती है जो बात जाती है जो विचार जाती है तो वह पिछले लगवाग 4,000 वर्स से जा रहे हैं तो साड़े चार हजार वर्स से चुकि वो उनके संपर्क में रहा हमारा जो जिसको इन्होंने अच्छूद बोला है वर्ण वहाय बोला या जो ट्राइग्स है तो वो इस विवस्था के संपर्क में नहीं रहे हमारे जो लगबग आज 25 परसेंट लोग हैं जिनको हम S3SK के ल नहीं रहे जितने OBC के लोग रहें तो OBC के लोगों के अब मैंने यह देखा है कि उनके पूरा उनके बच्पन से लगा कि मरत्यू तक पूरा सब कुछ संस्कार हो या उनके किचिन तक घुसने का मामला हो उनके पूरे दिमाग को ट्रेंड करने का मामला हो यह पूरा मामला इस कदर से जकड़ा हुआ है कि वो और कुछ सोच नहीं पाते वोगी सी तो यह कहता है कि यह सब हमारे भाग से हो रहा है जो कुछ होए राम रचिरा का को कहीं तर्क बड़ा वहीं साखा हानी लाव जीवन मरन जस अप जस विदिहाथ तो जो कुछ है सब विदाता के हाथ में अगर मैं नहीं पड़ा तो विदाता के हाथ में मैं अगर बेरुजगार हूँ तो विदाता के हाथ में मैं गरीब हूँ तो विदाता के हाथ में मैं आक्सिडेंट हो गया तो विदाता ने किया मैं बीमार हो गया तो विधाता ने किया मतलब जो कुछ भी हो रहा है वो सब ईस्वर के हाथ में विधाता के हाथ में ऐसा मैक्सिमम ओवी सी मान के बैठा इसलिए वो जब विधाता सब कुछ कर रहा है और विधाता कभी किसी को मिलता नहीं है तो इसलिए वो जो करने वाले लोग है वो छुप जाते हैं विदाता के नाम पे और ये चुकि विदाता इसको मिलेगा नहीं उससे पूछ नहीं पाएगा इसलिए वो हमेजा ही इन उत्तरों के वारे में वो सोचना बंद कर देता है का भगवान से कौन टकर आएगा और भगवान कहां किसको मिलेगा वाक़े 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 तो इस चकर में ये पूरा गुमराय हो रहा है पर जब से फूले जी का अंदोलन है बावा साफ का अंदोलन आया और भी हमारे महापुरसों ने जो अंदोलन चलाया जिसके परिणाम सरूफ हम जैसे लोग जो जाने और समझे और समाज में काम करने के लिए तयार हुए है तो ये बात बिलकुल सही है कि बरतवान समय में OVC के लोग बहुत तेजी से जाग रहे हैं अपने संबेदाने के लोगतांत्रिक हाकदिकारों और अपने प्रतिनुत के लिए बहुत तेजी से अंदोलन कर रहे हैं और वह दिन दूर नहीं हैं हम तो आसावादी लोग हैं यह कितना है भी कर लें कुछ भी कर लें पर एक दिन ऐसा आएगा और बहुत जल्दी आएगा कि हमारे पूरे बहुजन समाज के लोग मिलके पुनहा लोग तंत्र की सापना करेंगे पूरी तरह से जो पूरा पेक्ट के पहले का कमुनियल आवार्ड वाला जो संभीदान है जो नियम कानून है पाज़वी अनुसूची चटी अनुसूची का मामला है OBC के बहुत सारे मुद्रे हैं अल्बसंकेक के बहुत सारे थे इनको पूरी तरह से जो बावा साहब चाहते थे बैसा संभीदान जोते जोती वरा फुले जीद चाहते हैं वो पुना लागू होंगे और यह जितना और मैंने एक चीज़ और देखी मिस्रम साव अंतमे समय आपका कम है अंतमे एक चीज़ और मैंने देखी है कि मैं पिछले 20 साल से काम कर रहा हूँ, संगठन बना के 2015 से काम कर रहा हूँ, पास साल हो गए, अभी जो OVC की जागरती जो है न सबसे जादा जागरती का आई है पता है आपको, यह जो मोदी जी की जो गवर्मेंट आई है और अभी जो इनों ने जो ताना साही जो रूप और जो नीजी करन कर रहे है, लेटरेलिंटी कर रहे हैं, OVC के क्रीमिलेयर का मामला हो, OVC के解़र्वेशन का मामला हो, किसानों के मामले हो, उनके OVC के साथ अन्यया, जादा आपको के मामले हो, यह बहुत जादा पिछले 2-3 साल में बड़ा है, तो मैंने एक देखा है, क और मैं तो यह चाहता हूँ कि बस ऐसे यह कुछ करते रहें और जल्दी से समास सब जागरित हो जाए और दुबारा से फिर हम लोग अपने हिसाब से सब लागू कर दें, ऐसा समय बहुत नजबी है। तरह से नहीं मिल रहा है। ऐसी इस्थिती में क्या आपको लगता है कि ये जो चुंकि सारा जो रिजरविशन तो एक तरह से शुपता औस्था में चला गया है, खत्म ही हो गया है, तो ऐसी इस्थिती में युवाओं के लिए आपका क्या संदेश होगा? सुनें जी, युवा कि आने के बाद भी खास तोर से सोशल मेडिया के मादियम से, फेस्पूक अगरे मादियम से, OBC नौजवानों में भी चेतना आ रही है, बहुत सारे लोग अभी सचेतना नहीं है, लेकिन OBC के लोग आ गया है, सबसे बड़ी चीज को बाबा साहब को अपना रहा है, चेतना को मैं वही से जोड़ता, इस देश का कोई भी वन्चित समाज, जब तक बाबा साहब को नहीं पढ़ेगा जानेगा, चुकि बाबा साहब की लड़ाई सबसे ज्यादा इस ब्योस्ता से थी, और बाबा साहब की बात कर रहा हो, तो उसके पीछे ये पूरे महापूरुष है, अचे जब कीछे तो सब किसे न किसी रुझ में समाही की, तो इसलिए जो भी वन्चित तबका है, चाहे वो इस、 तरिया हो, चाहे वाधिवासी समाज हो, चाहे वोबी सी समाझ हो, या अलप संक्यक समाझ हो, उसको बाबा साहब को जानना समझना पढ़ेगा अपने अंदोल कि लिए तो OBC की जो UAPD है उसमें लोग लड़के जो है टेजी से जुड़ रहे हैं लड़के लड़कियां बाबा साब से एक जो है सकरात्मक चीज है दूसरी जो चीज है वो यह समझ रहे हैं कि हमारी दुर्दसा का कारण ही है धार्मी घुलामी वो जान रहे हैं पिछली ब सामने वाले कोईरी है कुर्मी है यानि कि संक्या सबसे ज़्यादा कामर लेकर जाने वालों में दूसरी चीज ओवी सी का पढ़ा लिखा नौजवान यह देख रहा है कि विश्वित पूरे देश के विश्वित द्याले में मतलब एक दरजन भी प्रोफेसर नहीं दिली वि ज़वान तब का है यह समझ रहा है कि जो भी रिजर्वेशन मिला समिधान में प्रावदान किया गया फिर मंडल कमिशन के द्वार सिफारिश है फिर बीपी सिंग ने लागू किया बाद में अर्जुन ने लागू किया इसका ही नतीजा है कि जो थोड़े बहुत लोग वी लोग उनमें चेतना आई है और वो दली समाज के साथ आदिवासी समाज के साथ मिल के गुलबंदी कर रहे है एक बादिक एक बैचारिक ताकत तयार हो रही है तो बेवस्था को पता है शोशनकारी जो बेवस्था उसको पता है यही खतरनाख चीज़ है यानि इनको आगे बढ़ने दो इसलिए उन्होंने ओभी सी की जो मंडल कमिशन की बाकी स्विफार से लागू नहीं की और हायर एजुकेशन में भी रिजरबेशन ठीक तरह से लागू नहीं है बहुत सारे जो सीठ है वो खाली है सबको पता है इसलिए जो चीज है इसी के पैरलेल वो धार्म द्यारमिक जो जितना उन्माद है धार्मिक जो जितना करमकान है उतनी तेही से आगे बढ़ा रहा है उनको पता है की यह धर्म का जो बज़या है यह हमारा बढग सकता है इसलिए भाजिबा में जितने दंगाई हैं इतने मारकाट वाले हैं, वो राम मंदिर के शुरू वारे रथयात्रा से लेके अब तक, वो सब ओभी सी, फाइदा उन्स दूसरे लोगों को मिला ही अलग बात है, लिकनि ये सारे जो खुंखार नेता है, ये अलग बात है कि उनको जो उध्गाटन होगा तो उनको नहीं इस समाज को केवल सिख्षा से मिलेगा, रोजगार से मिलेगा और समिधान से मिलेगा, इसकी जरुपत है, इसकी जरुपत है, इसकी रिपोर्टें तो अभी लागू हुई नहीं हुई है, और मंदल कमिशन के और मंदल कमिशन को पूरी तरह से लागू नहीं किया, और हम लोग जो आज ओबी सी के लोगों में जो जागरती आ रही है, तो हम बड़ी तेजी से मंदल को लेके ओबी सी के बीच में जाते हैं, और जब उनको बताते हैं, कि मंदल लागू होता तो यह होता है, और मंदल का जनम दिन भी है, तो सुफलक्ष में मंदल कमिशन की सिफारों से के ऊपर हम लोग बड़ा आंदोलन चला रहे हैं, और मंदल कमिशन के बारे में और उनकी सिफारिसों के बारे में नोजबानों को बता रहे हैं, और यही कारण है, कि बड़ी तेजी से OBC के लोग मिसन में जाग रहे हैं और बाबा साव अमबेटकर को पढ़ रहे हैं और अपने संवेदाने का कदिकारों के लिए तैयार हो रहे हैं लेकिन फिर भी एक चीज तो है कि जब भी समुधान की बात होती है तो एक वर्क से जोड दिया जाता है हाँ ठीक है स्पीड उसके लिए भी बढ़ गई है। कि अगर आरक्षन खतम हो जाता है, नौकरियां खतम हो जाती है, तो HCST के लोग टूट जाएंगे, और OBC जो तेजी से उदर जा रहा है, वो भी दीर दीरे अपने घर वापस हो जाएगा, इसलिए वो तेजी से सरकारी चेत्रों का निजी करन कर रहे हैं, सिक्छा का निजी कर निजी तो कि भविष में सुनील जी कितने प्रतिशत हिंदूों को नौकरिया मिल पाएंगे, कितने प्रतिशत हिंदूों को, देखिए भविष में नौकरियों की स्थिति और खराब होने वाली है, और कई बार मैं अपने छातरों से मजाग में कहता हूँ कि तुम लोग हम सच है कि नौकरियों के मामले में बहुत भयानक हाल आगे होने वाला है, और सबसे ज़्यादा नुकसान ACST OBC बरका होना है, इसको हमें समझना पड़े हैं, निशीत निशीता और समझने की बहुत ज़रुरत है और अब भी नहीं समझ में आया, और अभी भी हम कथा कहानियो और तमाम नौटंकियों को देखने में व्यस्त रहे और मस्त रहे, तो निशीत रुप से भविश बहुत अंद्रकार में हैं, और ये डराने के लिए हम ये परिचर्चा नहीं कर रहे हैं, ये एक चेतना आनी चाहिए, ये समझ आनी चाहिए, और खुद भी विश्डेशन क और बढ़ना चाहिए, इसके आवश्यक्ता हम तमाम युवाओं से के मन में ये डालने की कोशिश कर रहे हैं, और तमाम युवाओं से ये उमीद भी करते हैं, कि वो इस तरफ भी सोचें, क्योंकि बहुत सारे जो है पर्व हैं, ये सब आते जाते रहेंगे, बहुत सारे च आप दोनों ने यहाँ पर अपने विचार रखे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंकि रहेंगे